नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे फटाफट खबरों की। पीलीभीत में तीन बाइक सवारों ने अज्ञात कारणों के चलते युवक को गोली मार दी। घटना की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जिसके बाद गंभीर हालत को देखते हुए उसे हायर सेंटर रेफर किया गया। थाना सुनगढ़ इलाके के नौगवा पकड़िया स्थित करबला के पास की घटना। महाराजगंज में ट्रैक्टर और बोलेरो में आमने सामने की जोरदार टक्कर हो गई। इस हादसे में दो की दर्दनाक मौत हो गई है, वहीं छह लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लिया। कोठीभार थाना पुलिस बल मौके पर पहुंचकर राहत बचाव में जुटी है। बरेली में पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी, जहां पुलिस ने बाइक चोरी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया। पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर दो अभियुक्तों को कोतवाली थाना क्षेत्र के दामोदर पार्क से गिरफ्तार किया है, जबकि उनके चार साथी भागने में कामयाब रहे। पकड़े गए बदमाश काफी शातिर अपराधी हैं। पुलिस ने चोरी की ग्यारह मोटरसाइकिल भी बरामद की है। इटावा में कानून व्यवस्था को असलाधारी अपराधियों से उस समय खुली चुनौती दे डाली जब बाइक पर सवार होकर घर जा रहे समाजवादी पार्टी के पूर्व सभासद के भाई को आधा दर्जन से ज्यादा असलाहधारी बदमाशों ने घेरकर गोलियों से भून दिया और मौत के घाट उतार दिया। हत्या की वारदात सत्ताधारी भाजपा के विधायक सरिता भदौरिया के घर से चंद कदमों की दूरी पर घटित हुई है। हत्या की वारदात से इलाके में दहशत का माहौल है। ग्रेटर नोएडा में पुलिस और बदमाशों के बीच देर रात मुठभेड़ हो गई। तीनों बदमाशों को गोली लगी। बता दें कि 24 तारीख में सिगरेट के गोदाम में घुसकर बदमाशों ने डकैती की थी। बदमाशों के पास से तमंचा कारतूस पुलिस ने बरामद किए हैं। पीलीभीत में घर में आग लगने से पूरा सामान जलकर राख हो गया। बताया जा रहा है कि घर में बेटी के अगले दिन सगाई होने का कार्यक्रम था। शॉर्ट सर्किट आग की वजह बताई जा रही है। आसपास के लोगों ने घर की खिड़की दरवाजे तोड़कर आग बुझाई। थाना सुनगढ़ इलाके की ईदगाह काशीराम कॉलोनी का ये पूरा मामला। सिंगरौली जिले के बरगवां थाने में एक अनोखा मामला सामने आया, जहां दो प्रेमियों की शादी के लिए घरवाले राजी नहीं थे, जिसके बाद बरगवां पुलिस ने दोनों परिवारों की सहमति कराकर थाने में ही दोनों की शादी करा दी। क्योंकि दोनों प्रेमी प्रेमिका बालिग थे और एक दूसरे से प्रेम करते थे। इस अनोखी शादी में पुलिस वाले ही बाराती बने और घराती भी बने। कानपुर में नवविवाहिता का बंद कमरे में शव मिलने से हड़कंप मच गया। परिजनों ने ससुराल पक्ष पर नवविवाहिता का गला घोंटकर हत्या करने का आरोप लगाया। मौके पर पहुंची पुलिस को बेड पर महिला का शव मिला। दो साल पहले ही नवविवाहिता की शादी हुई थी। ग्रेटर नोएडा के बडौली बांगर पुल के पास मीट से भरी नोवा कार को बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पकड़ लिया। नोवा कार को चारों तरफ से भीड़ ने घेर लिया। वहीं भीड़ को देखकर मौके से ड्राइवर फरार हो गया। तनावपूर्ण स्थिति देखने के लिए मिली है। मौके पर भारी पुलिस फोर्स तैनात किया गया। संभल में रिक्शा चालक और प्राइवेट बस यूनियन के ठेकेदार में जमकर मारपिटाई हुई। मौके पर मौजूदा लोगों ने बमुश्किल दोनों का बीच बचाव कराया। विवाद का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। नोएडा में शराब पीने से मना करने पर युवक ने खुदकुशी कर ली। पत्नी और बेटे से झगड़े के बाद इस घटना को अंजाम दिया। पंखे से लटक कर युवक ने आत्महत्या की। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लिया है। मामले की जांच पड़ताल में जुटी है।
हापुड़ में युवती को अगवा कर ऑटो में गैंगरेप करने की वारदात सामने आई। गैंगरेप के बाद युवती को हापुड़ की सीमा में फेंक दिया गया। गाजियाबाद से ऑटो में अगवा की गई थी युवती। पुलिस ने केस दर्ज कर युवती को मेडिकल के लिए भेजा। पिलखुआ कोतवाली में केस दर्ज किया गया। महोबा में शातिर तीन बदमाशों से पुलिस की मुठभेड़ हुई। वाहन चेकिंग के दौरान रोकने पर बदमाशों ने पुलिस टीम पर फायरिंग कर दी। मुठभेड़ के दौरान एक बदमाश के पैर में गोली लगने से वो घायल हो गया। पुलिस ने बदमाश के पास से तीन अवैध तमंचे, बारह कारतूस, दो खोखा बरामद किए। संभल ईदगाह के इमाम अशरफ सुलेमान भी मुख्यमंत्री YogiAdityanath के टोपी वाले बयान पर बिफर गए हैं और उन्होंने कहा, टोपी वालों की वजह से ही देश में अमन कायम है। बीजेपी और आरएसएस वाले टोपी लगाकर मुस्लिमों को बदनाम करते हैं। उन्होंने कहा कि YogiAdityanath पूरे सूबे के मुख्यमंत्री हैं, इसलिए जिम्मेदारी बरतें। यदि जिम्मेदारी नहीं संभाल सकते तो किसी विश्राम स्थल में जाकर आराम करें या मंदिर में पूजा पाठ करें। पीलीभीत में महिला सहायक अध्यापिका से छेड़खानी करने पर अश्लील हरकत करने का आरोप सचिव कमल किशोर पर लगा है, जिसके बाद सहायक महिला के विद्यालय पहुंचकर सरकारी किताब जलाने का भी आरोप लगाया गया, जिसके बाद महिला सहायक अध्यापिका ने मामले की तहरीर चौकी में दी। कौशाम्बी के कोखराज थाना क्षेत्र में एमवीआर डिग्री कॉलेज के कर्मचारियों पर छात्र ने मार्कशीट के नाम पर पांच हजार रुपए मांगने का आरोप लगाया। रुपया नहीं देने पर छात्र को कर्मचारियों ने मार्कशीट नहीं दी। मार्कशीट नहीं मिलने पर छात्र ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया और मदद की गुहार लगाई है। मथुरा के वृंदावन में कल कुंभ के दौरान पहला शाही स्नान होने जा रहा है, जिसके मद्देनजर प्रशासन ने इसे दिव्य और भव्य बनाने की सभी तैयारियां पूरी कर ली है। जहां कुंभ स्थल पर कल सुबह से ही शाही स्नान शुरू हो जाएगा, जिसके लिए तीनों ही अखाड़ों सहित के संतों महंतों के साथ लगभग सात हजार लोगों का स्नान होगा। बिजनौर जिले के थाना कोतवाली देहात इलाके के मोहल्ला सादत में आज दारोगा पवन कुमार अपने सिपाहियों के साथ एक शख्स के घर पूछताछ के लिए गए। दरअसल बीती 16 फरवरी को थाना कोतवाली देहात इलाके में ग्राहक सेवा केंद्र में 13 लाख की चोरी की गई थी। इस सिलसिले में लगातार पुलिस पूछताछ कर रही है, लेकिन जैसे ही पुलिस वहां पहुंची, मौके पर कुछ दबंगों ने पुलिस पर हमला बोल दिया। कानपुर पहुंचे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य की सुरक्षा में चूक सामने आई है, जहां एक युवक ने उप मुख्यमंत्री के हेलीकॉप्टर के पास काले झंडे लहराए, जिसके बाद तत्परता दिखाते हुए उसे हिरासत में लिया गया। आगरा में कमरे के अंदर गोली लगने से युवक की मौत हो गई। कमरे में दारू पार्टी कर रहे थे सभी दोस्त, अचानक पिस्टल से गोली चल गई। सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुटी है। मौके से अवैध पिस्टल बरामद हुई। शमशाबाद रेलवे स्टेशन का ही पूरा मामला। कानपुर देहात में मामूली सी बात पर युवक की हत्या कर दी गई। वहीं घटना को अंजाम देने के बाद हत्यारा पड़ोसी मौके से फरार हो गया। हत्या की सूचना मिलते ही हड़कंप मच गया। बताया जा रहा है कि एक निजी फैक्ट्री में दोनों साथ काम करते थे। आसपास के लोगों ने आनन फानन में पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। कानपुर देहात में छह साल की मासूम के साथ रिश्ते में बाबा लगने वाले शख्स ने दुष्कर्म की ओर फरार हो गया। परिजनों ने छह साल की मासूम को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं घटना की जानकारी लगते ही पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। और UP Fatafat में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Newz World India.